साइन का कोई भी फिक्स वेल्यू 3 अपॉन रूट ट्वेल नहीं होता तो हमने 3 अपॉन रूट ट्वेल इसको फर्दर थोड़ा सा सिंप्लिफाई करके लिखा सो 3 अपॉन रूट ट्वेल को मैंने लिख लिया 2 रूट 3 लिख सकता हूँ क्योंकि 12 के ओधा 4 तो 4 का 2 बाहर आ जाएगा और इसके बाद मैंने रूट 3 से ऊपर नीचे क्या कर दिया multiply कर दिया यहां भी रूट 3 से multiply कर दिया और यहां भी ठीक है same number से multiply कर रहा हूँ numerator denominator तो रूट 3 रूट 3 हो गया 3 और 3 से 3 cancel out हो गया तो बेसिकली यह सब cancel out हो गया तो क्या बचा है रूट 3 by 2 और sign root 3 by 2 कब होता है sign 60 degree पर तो मुझे q plus 30 60 degree के equal हो गया तो q क्या value क्या है 60 minus 30 is 30 degree अब आपको पूछा हूँ है cos square theta तो यहां पर theta कितना है 30 degree so cos square 30 degrees cos 30 कितना होता root 3 by 2 और उसका square करोगा तो क्या होगा root 3 का square 3 और 2 का square 4 answer is 3 by 4 option number third thank you